Hello everyone, you are watching serial Siyapaa, जहां पे मिलती है शो से जुड़ी अमेजिंग जानकारी। चलिए बात करते हैं टीवी सीरियल yehrishtakyakehlatahai के आने वाले एपिसोड की। तो शो की कहानी में आज दिखाया जाएगा कि Abhira Ruhi से कहेगी कि बोलो आज तुम्हारे दिल में जो भी है। Ruhi डिसाइड करती है कि वो आज सबको बताएगी। Kaveri Ruhi से कहती है बोलो बोलो क्या कहना चाहती हो। Abhira और Ruhi यहाँ पर नीचे गिर जाते हैं। स्वर्णा भगवान से प्रार्थना करती है कि भगवान आप मदद कीजिए, वरना Ruhi ने अगर नशे में अरमान से जुड़ा सच बता दिया तो अनर्थ ही हो जाएगा। Ruhi और Abhira उठते हैं। Abhira शौक है विद्या को देखकर, Ruhi यहाँ पर Kaveri को देखकर शौक है। Kaveri Ruhi से कहती है कि तुम दोनों एक दूसरे के साथ फ्रेंडली होना बंद करो। वो Abhira को इल्ज़ाम लगाती है। विद्या कहती है कि Abhira की गलती नहीं है, तभी वो Abhira को भी कंसोल करती है। Ruhi थिंक्स कहती है Kaveri को उस पर भरोसा दिलाने के लिए। वो कहती है Abhira को भी नहीं पता था कि वो स्पेशल ड्रिंक है। Kaveri बिलीव करने से मना कर देती है। Abhira यहाँ पर थैंक्स कहती है विद्या को उस पर भरोसा दिखाने के लिए। विद्या Abhira को मनाती है। अरमान यहाँ पर कहता है कि क्या Abhira तुमने विद्या माँ का टेंशन लिया। Abhira टीज करता है, अब करती है अरमान को। विद्या कहती है Abhira अरमान से कि तुम दोनों बस ऐसे ही जो प्यार है वो अपने बीच रखो। Ruhi यहाँ इंटरप्ट करती है Abhira और अरमान को। Abhira कहती है कि मैं बस सच बोलने ही वाली थी तुम्हारी कॉन्ट्रैक्ट वेडिंग का। तभी बाद में Ruhi कहती है और मैं अपना और तुम्हारा सीक्रेट बोलने वाली थी। अरमान कहता है ये अच्छा है कि सबने अपने अपने सीक्रेट्स रखे। कियारा कहती है कि होली तो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार थी। Krish यहाँ पर कहता है मुझे थोड़े पैसे चाहिए। Sanjay यहाँ पर कहता है कि किस लिए। Krish कहता है मुझे एडमिशन लेना है आर्ट और म्यूज़िक स्कूल में। Sanjay मना कर देता है पैसे देने से। वो कहता है कि तुम अपनी एक घटिया और कबाड़े के सपनों के लिए मैं तुम्हारे ऊपर कोई पैसा खर्च नहीं करूँगा। Krish यहाँ पर गुस्से में आ जाता है। Abhira यहाँ पर याद दिलाती है और यहाँ पर Kaveri को टीस करती है। वो कहती है कि आप बताइए दादी साहब आपकी होली कैसी थी। Kaveri यहाँ उसे अवॉइड करने की कोशिश करती है। Abhira तभी अचानक से अरमान में घुस जाती है। वो दोनों आर्ग्यू करते हैं। Abhira यहाँ पर अपना इयररिंग खो देती है। विद्या अरमान से कहती है कि चल चल अब चल कर के मेरी बहू का इयररिंग ढूंढ। Ruhi जेलस होती है। Krish यहाँ सबके लिए मिठाई लाता है। Sanjay कहता है किस लिए। Krish कहता है कि मैंने एडमिशन ले लिया। Sanjay गुस्से में आ जाता है। वो कहता है कि तुम्हारी इतनी हिम्मत, तो थप्पड़ मारने वाला होता है, लेकिन अरमान यहाँ पर उसे रोक लेता है। अरमान यहाँ Krish के लिए स्टैंड लेता है। Kaveri भी Sanjay को सपोर्ट करती ही। Ruhi है वो बहुत ही रूडली बात करती है Abhira से और कहती है तुम इन फैमिली मैटर में बीच में मत कूदो, तुम्हें हर बार क्यों यहाँ पर सबके मैटर में घुसना होता है। Abhira तभी यहाँ Krish के फेवर में बोलती है। Kaveri कहती है Abhira से, तुम्हें परमिशन किसने दी हमारे फैमिली मैटर में बोलने की। अरमान कहता है कि Abhira को इंटरप्ट नहीं कर रही। Krish डिसाइड करता है घर से भाग जाने का। Abhira अरमान यहाँ उसे कन्विंस करते हैं, Krish को कहते हैं कि तुम यहीं रह करके अपनी लड़ाई लड़ो अपने हक के लिए। Krish कन्विंस हो जाता है। Abhira और अरमान क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं। Ruhi जेलस होती है उन दोनों को देखकर, तभी वो Abhira के खिलाफ बोलती है। अरमान यहाँ पर हर्ट होता है और Ruhi से कहता है कि तुम्हें यहाँ कोई हक नहीं है Abhira के बारे में इतना नेगेटिव बोलने का। Ruhi अरमान से माफ़ी मांगती है। काजल यहाँ Krish को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है और वो प्रार्थना कर रही होगी Krish के करियर की। Abhira भी काजल को सपोर्ट करने के लिए एंकरेज करती है और तभी Sanjay वहाँ आ जाता है और Abhira से रूडली बात करता है और तभी वो कहता है कि तुम इस घर से निकलो, यहाँ से, तुम हमारी फैमिली मेम्बर नहीं हो। अरमान ये सारी बातें सुनता है और Sanjay पर फट पड़ता है। यही सब दिखाया जाएगा शो के अपकमिंग ट्रैक में। देखना होगा काफ़ी इंटरेस्टिंग कि आखिर क्या होगा Krish के सपनों का और Abhira और अरमान की लव स्टोरी का। वेल फिलहाल तो ऐसी मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।